कि आई प्रेंट कैसे हो आप सब आयों पाप अच्छे होंगे बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे तो मैं नहां दो कि फ्री हो गई हूँ तो मैंने सुचा ब्लोग स्टार्ट कर लेते हैं तो फिर बने रही है आगे विलोग में और यहां पर मैं कपड़े दोएते तो उनको सुखा देती हूँ क्योंकि अभी धूप है फिर धूप नहीं रहेगी तो कपड़े भी नहीं सुखेंगे इसलिए मैं इनको अभी सुखा देती हूँ और आप कमेंट करके जरूर बताना मेरा विलोग आपको पसंद आता है या नहीं कमेंट में जरूर बताना अब तो सरदी ज्यादा पढ़ने लगी अब तक नहीं थी अब तो इतनी सरदी पढ़री तो क्या रही बता हूं आपको बहुत ज़्यादा और मैं आगे हैं सुवे सुवे नास्ता बनाने के लिए तो ये स्याम की रोटी रखी थी तो इनको गरम करके और इनको रोटी को तोड लेते हैं बारीक बारीक तो सुवे सुवे कर नास्ता हो जाएगा रोटी भी हमारी फिगने में जाएंगी इसलिए रोटी फैकनी भी नहीं चाहिए क्योंकि अनाज ऐसी थोड़ी आता है अपन फैकते हैं अच्छा नहीं रहता है इसलिए देखो सर्दी में मटर भी खूब ज़्यादा आ रही हैं तो मटर भी डाल दो अपन तो इनका नास्ता मस्त बनता है आप ट्राई करके जरूद देखना कसा यह देखो ई है एक मीडियम साइस कालू ले लिए तह भी काट बारिक काट काट के इसको भी एट कर देते हैं कि तुद देख लो है कि यह मसाला भी डाल देते इसमें अलदी die पाउडर मेची पाउडर नमाग दनिया पाउड़र तुड़ा सा वो डाल देते पानि जुम मसाला मा जल रहे नहीं बारि बारिक एक मीडियम साइज के टमाटर भी काट लिए ओवी डाल देख थोड़ा सा पाई डाल देते तो वो जाएगा पकेट रेडी हो गया इसमें रूटी को तुकड़े करकर के डाली थी अब यह देखो यह मारा चलाया था थोड़ा सा और देखो यह मारा नास्ता रूटी वाला दियार हो गया यह देखो मेरे बेटे को भी बहुत पसंद आया था यह आजाओ आप भी खालो और यहां पर हमारा स्याम का खाना खा रहे हैं तो आप भी आजाओ खालो और टीवी भी चल रही है के साथ साथ में टीवी भी देख रहे हैं हाई कैसे आप साथ गोट नाइट तो मैं इस विलोग को में यही पर एंड करती हैं अब मिलते हैं दूसरे विलोग में अब मिलते हैं दूसरे विलोग में अब माई इस विलोग बाचा करें दूसरे नवान